हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी रैप स्कर्ट बनाना बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने 3 मीटर सिंथेटिक फैब्रिक का यूज़ किया है। आप सिंथेटिक की जगह पर रेयॉन, कॉटन या फिर अपनी पसंद का कोई भी फैब्रिक यूज़ कर कर इसे बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो देखिए, सबसे पहले हम फैब्रिक को एक बार फोल्ड करेंगे और अच्छी तरह से प्लेस करेंगे। तो देखिए, इस तरह से फैब्रिक को हमने एक बार फोल्ड किया है और अच्छी तरह से प्लेस किया है। अब आपको उतना ही कपड़ा फोल्ड करना है जितनी की आपको ज़रूरत होगी। तो देखिए, अब यहाँ से हम डालेंगे हमारी कमर। तो कमर आपको 1.5 गुना लेनी है। अब 1.5 गुना कमर कैसे लेनी है मैं आपको इन स्टेप पर बताऊंगी। अब देखिए, मेरी कमर यहाँ पर 30 इंच है, तो मैंने इन स्टेप पर 30 इंच का एक राउंड बनाया है। अब 30 इंच से हम इन स्टेप को एक और बार फोल्ड करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। अब देखिए, एक बार फोल्ड करने पर ये 45 इंच आ रहा है, तो ये हो गई है हमारी 1.5 गुना कमर। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मेजरमेंट लेके जो भी आपकी 1.5 गुना कमर आएगी उसे आपको 3.14 से डिवाइड करना है। अब 3.14 से हम इसीलिए डिवाइड करेंगे क्योंकि ये हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मूला है। यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, जितनी भी आपकी 1.5 गुना कमर आएगी सिर्फ उसे 3.14 से डिवाइड करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जब हम 45 को 3.14 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 14 इंच। तो 14 इंच है हमारी कमर। तो देखिए, इंच टेप को इस तरह से रखेंगे और राउंड में हम 14 इंच पर निशान लगाते जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से यहाँ पर हमने हमारी कमर डाली है। अब इन निशानों को मिलाते हुए मैं राउंड शेप दे दूंगी कुछ इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, अब वेस्ट राउंड डालने के बाद अब हम डालेंगे हमारे स्कर्ट की हाइट। जो हमारे कपड़े की बंद साइड होगी उस साइड हम डालेंगे लॉन्ग लेंथ, और जो हमारे कपड़े की ओपन साइड होगी उस साइड हम डालेंगे शॉर्ट लेंथ, क्योंकि ये हमारा रैप स्कर्ट है, हाई लो में आएगा। तो देखिए, यहाँ पर मेरे कपड़े में जितनी भी अवेलेबल लेंथ है लॉन्ग साइड के लिए मैं पूरी लूँगी। ये 27 इंच आई है। तो देखिए 27 इंच तक मैं निशान लगाते जाऊंगी, जो भी हमने ऊपर कमर डाली है उसके मिड पॉइंट तक। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने लॉन्ग साइड की लेंथ डाल ली है हमारे ऊपर के कमर के मिड पॉइंट तक। अब हम शॉर्ट साइड की लेंथ डालेंगे। तो शॉर्ट साइड की लेंथ मैं लूंगी यहाँ पर 22 इंच, और मैं 22 इंच पर निशान लगाते जाऊंगी अगेन मिड पॉइंट तक, और फिर इन निशानों को मिलाते हुए मैं गोलाई में शेप दे दूंगी। अब देखिए फ्रेंड्स, इस कोने से मैं थोड़ा और कर्व शेप दूंगी ताकि हमारा स्कर्ट का लुक अच्छा दिख के आए। तो इस तरह से हमने राउंड शेप दे दिया है। अब सबसे पहले हम कमर की कटिंग करेंगे, उसके बाद गोलाई में नीचे की साइड की भी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारे स्कर्ट की कटिंग हो चुकी है, और जब हम इसे ओपन करके प्लेस करेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा, और जब हम इसे ओवरलैप में प्लेस करेंगे तो इसका ये शेप आएगा, ये हाई लो में। अब देखिए, हम फ्रिल्स की कटिंग करेंगे। तो फ्रिल्स की कटिंग के लिए मैंने देखिए 40 इंच लेंथ वाइज 7 पट्टियाँ कट कर ली है, और इसकी विड्थ मैंने 4 इंच रखी है। अब मेरे पास एक साथ कट करने के लिए लेंथ वाइज फैब्रिक नहीं था, इसलिए मैंने इसे पट्टियों में कट किया है। अगर आपके पास फैब्रिक अवेलेबल है तो आपको अपने स्कर्ट का पूरा राउंड मेजर करना है और उसका डबल लेंथ वाइज लेना है और विड्थ आप 4 इंच रख सकते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम पट्टियों को एक दूसरे के साथ अटैच करेंगे, उसके बाद इसमें फ्रिल्स लगाएंगे, ठीक है। तो देखिए एक पट्टी को मैंने सीधी साइड प्लेस किया, उसके ऊपर हम दूसरी पट्टी को उल्टी साइड प्लेस करेंगे, देखिए कुछ इस तरह से, और यहाँ से हम हाफ इंच पर स्टिच लगा लेंगे। अब इसी तरह से आपको सातों पट्टियों को एक दूसरे के साथ अटैच कर लेना है। अब देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सारी पट्टियों को एक दूसरे के साथ अटैच कर लिया है। अब हम इसमें फ्रिल्स लगाएंगे। तो देखिए मशीन के ऊपर आपको 5 नंबर की टिप लगानी है, जिसे हम वाइट स्टिच कहते हैं, और इसमें फ्रिल्स लगा लेने हैं कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर देखिए आपको फ्रिल्स को कपड़े के अकॉर्डिंग पूरे कपड़े पर अच्छी तरह से प्लेस कर लेना है राउंड में, जैसे मैंने किया है। और अब हम इसके ऊपर स्टिच लगा लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने मेरे स्कर्ट पार्ट को सीधी साइड प्लेस किया है और उसके ऊपर फ्रिल्स को उल्टा प्लेस किया है। बिल्कुल आपको भी सेम प्रोसीजर फॉलो करनी है।
तो देखिए स्कर्ट का जो पार्ट है उसे हमने सीधी साइड प्लेस किया है, उसके ऊपर फ्रिल्स के पार्ट को हमने उल्टी साइड प्लेस किया है। अब देखिए इस तरह से कुछ हमें प्लेस करना है साइड से, और यहाँ से अब हम स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने फ्रिल्स अटैच कर ली है। अब हम ऊपर की साइड बेल्ट को अटैच करेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं बेल्ट की कटिंग करूंगी जो मैं स्कर्ट पार्ट में ऊपर अटैच करूंगी। तो बेल्ट की लेंथ मैं लूँगी 46 इंच, जो भी आपकी कमर है उसमें 1 इंच ऐड करके आपको बेल्ट की लेंथ लेनी है, ठीक है। और बेल्ट की विड्थ मैं लूँगी यहाँ पर 4 इंच, और साथ ही मैंने दो छोटे बेल्ट कट कर लिए हैं जिसकी लेंथ मैंने रखी है 40 इंच और विड्थ मैंने रखी है 2 इंच। देखिए फ्रेंड्स, अब हम हमारे छोटे बेल्ट को फिनिशिंग देंगे। तो फिनिशिंग देने के लिए बेल्ट को एक साइड से अंदर की ओर फोल्ड करेंगे कुछ इस तरह से, और फिर दूसरी साइड से भी सेम अगेन फोल्ड करेंगे और फिर इसे एक के ऊपर एक प्लेस कर देंगे कुछ इस तरह से, और इसके ऊपर स्टिच लगा लेंगे।
तो फ्रेंड्स अब हम हमारे छोटे बेल्ट को हमारे मेन बेल्ट के साथ अटैच करेंगे। तो मेन बेल्ट को हम सीधी साइड ही प्लेस करेंगे और उसके ऊपर हमारे छोटे वाले बेल्ट को इस तरह से प्लेस करेंगे और फिर मेन बेल्ट को हम फोल्ड करेंगे, देखिए कुछ इस तरह से, और इसके ऊपर अब हम स्टिच लगाएंगे। तो देखिए जहाँ तक आपका छोटा बेल्ट है वहीं तक आपको स्टिच लगानी है, उसके आगे स्टिच नहीं लगानी। अब देखिए दोनों साइड से आपको बेल्ट को अटैच कर लेना है, देखिए इस तरह से। देखिए तो यहाँ पर हमने बेल्ट को अटैच कर लिया है और जहाँ तक हमारा छोटा बेल्ट है वहीं तक हमने स्टिच लगाई है। अब हम इसे सीधी साइड पलटा लेंगे कुछ इस तरह से, और ये हमारा बेल्ट बनकर तैयार है। दोनों साइड से हमने दो छोटे बेल्ट अटैच कर लिए हैं। अब हम इस बेल्ट को हमारे स्कर्ट पार्ट के साथ अटैच करेंगे। तो स्कर्ट पार्ट को हमने सीधी साइड प्लेस किया है, उसके ऊपर हमारे बेल्ट को इस तरह से रख देंगे। देखिए ये हमारे बेल्ट की उल्टी साइड है और इसके ऊपर हम पूरा स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमने एक साइड से बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब देखिए बेल्ट को हम इस तरह से अंदर की ओर फोल्ड करेंगे और फिर जो भी हमारी रॉ एजेस है वो दिख के ना आए इसलिए इसके ऊपर इस तरह से प्लेस करेंगे और फिर ऊपर से स्टिच लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बेल्ट को पूरा अटैच किया है और देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है हमारी।
आपको भी सेम प्रोसीजर फॉलो करनी है। देखिए अब हम कांच लगाएंगे। तो कांच लगाने के लिए सबसे पहले आपको स्कर्ट को अपनी कमर के ऊपर इस तरह से रैप कर लेना है और देखना है कि आपको कांच कहाँ चाहिए। तो देखिए मुझे यहाँ पर कांच चाहिए तो मैं यहाँ पर मार्क कर लूँगी। तो देखिए इस तरह से मैंने मार्क कर लिया है। अब कपड़े को हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और सीजर की हेल्प से यहाँ कट लगाएंगे। देखिए आपको थोड़ा ही कट लगाना है क्योंकि हमने यहाँ पर दो छोटे बेल्ट अटैच किए तो हमें ज़्यादा बड़ा होल नहीं लगेगा। देखिए इस तरह से हमने होल बना लिया है। अब हम सुई और धागे की हेल्प से इसे फिनिशिंग दे देंगे और ये हमारा कांच बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह से धीरे धीरे आपको सुई और धागे की हेल्प से इसको फिनिशिंग दे देनी है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमारा कांच बनकर तैयार है। और जो स्कर्ट में हमने फ्रिल्स लगाई थी उसमें मैंने पिको करवाया है। आप भी इसमें पिको करवाइए क्योंकि इससे फ्लो ज़्यादा अच्छा आएगा। पूरे फ्रिल्स में मैंने इसे पिको करवाया है और इस तरह से हमारा स्कर्ट जो है बनकर तैयार है। ये बहुत ही अच्छा बन के आया है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.